कक्षा 9 के लिए उर्दू की पाठे पुस्तक नवाए उर्दू भाग एक आए सुनते हैं नवाए उर्दू भाग एक का पंद्रवा सबक सफ़ा नंबर 133 मजरुह सुल्तानपुरी तारुफे शायर मजरुह सुल्तानपुरी 1920 इसवी से 2000 इसवी तक असरार हसन खा मजरुह सुल्तानपुरी सुल्तानपुर उत्तरप्रदेश में पैदा हुए उनके इप्तिदाई तालीम घर पर हुई फिर इन्होंने लखनव से तिप की सनद हासिल की और तबाबत का पेशा इख्तियार किया लेकिन बशपन से ही उन्हें शायरी से लगाओ था और बहुत जल्द वो तबाबत छोड़कर सिर्फ शायरी करने लगे बाद में वो मुंबई चले गए और उन्होंने फिल्म के लिए बहुत से मकबूल और मशहूर गीत लिखे उनका शेर पढ़ने का अंदाज अदबी हलकों में बहुत मकबूल हुआ उनका शुमार तरक्वी पसंद गजल के नुमाइंदा शायरों में होता है उनके कलाम के मजमुएं गजल और मिशले जां के नाम से शाय हो चुके है मजरूह को इकबाल एजाज जिसे आमतोर पर इकबाल सम्मान कहते हैं और दादा साहिब फाल के एवार्ट के अलावा भी दीगर कई इनामातों एजाजाजाद से नवाजा गया है सफ़ा नंबर 134 गजल शायर मजरूह सुल्तान पुरी हम हैं मताए कूचव बाजार की तरह हम हैं मताए कूचव बाजार की तरह उठती है हर निगाह खरीदार की तरह वो तो कहीं है और मगर दिल के आसपास फिरती है कोई शेय निगाह यार की तरह सीधी है राह शौख पे यूहीं कहीं कहीं सीधी है राह शौख पे यूहीं कहीं कहीं खम हो गई है के सुए दिलदार की तरह बे तीशय नजर न चलो राह रफ्तगां बे तीशय नजर न चलो राह रफ्तगां हर नक्ष पा बुलंद है दीवार की तरह अब जा के कुछ खुला हुनरे नाखिने जुनू जखमे जिगर हुए लब और रुखसार की तरह मजरूह लिख रहे हैं वो एहले वफा का नाम मजरूह लिख रहे हैं वो एहले वफा का नाम हम भी खड़े हुए हैं गुनेकार की तरह मजरूह सुल्तान पुरी सफ़ा नंबर एक सो पैंटीस मश्क लवजो मानी मता सामान पूझे कूचा गली राहे शौक महबबत का रास्ता खम टेढ बल पेच गेसुए दिल्दार महबूब की जुल्फे तैशा कुदाल लिहाजा बे तैशा नजर ना चलो के माइने हुए गोर करने वाली निगाह को इस तरह इस्तिमाल करो जिस तरह कुदाल इस्तिमाल की जाती है यानी पुराने खयालात जो दिवार की तरह हैं उन्हें अपने गोर और फिक्र की ताकत से बराबर और हमवार कर दो रफ्टगां गुजरे हुए लोग नक्षपा कदमों के निशान एहले वफा वफा करने वाले लोग गोर करने की बाद इस गजल के अशार में इनसान के मुख्तलिफ हैसियतों को जाहिर किया गया है ये हैसियते हैं आशिक, इनकलाबी, नई राहें निकालने वाला मजरू का शुमार उस दौर के एहम तरीन घजल गोशुरा में होता है उनका तालुक अन्जुमन तरकी पसंद मुसनिफीन से था उनका कलाम पुरसर है और तसन्ना से पाक है सवालों के जवाब लिखिये सवाल नमबर एक राहे शौक से क्या मुराद है? एक जुमले में लिखिये सवाल नमबर दो दूसरे शेर में वो तो कहीं है और किसकी तरह फिशारा है? सवाल नमबर तीन घजल के मक्ते में शायर ने क्या बात कही है? सवाल नमबर 136 अमली काम घजल को बावाजे बुलंद पढ़िए घजल के अशार को खुशकत लिखिये इस घजल को जबानी याद कीजिए घजल में इस्तेमाल की गई तश्बीहात और इस तारात की निशान देही कीजिए मतलब लिखिये हम है मताए कूजओ बाजार की तरह उठती है हर निगाह खरीदार की तरह सीधी है राह शौक पे यूहीं कहीं कहीं खम हो गई है गेसुए दिलदार की तरह इसी के साथ नवाए उर्दू भाग एक का पंदरवा सबक यहां खत्म होता है इसके बाद सबक सोला आता है प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नही दिल्ली भारत प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T.